Hello and welcome friends, यहाँ पर देख सकते हैं, यह हमने header files का प्रयोग किया है, hash include stdio.sh तो आपने पहले भी यूज़ किया होगा, लेकिन यहाँ पर देखे यह c type नाम की एक header file मैंने यूज़ करी है और यह math.x, फिर यहाँ पर main function लगाया है, integer type का variable बनाया है, फिर float type का, फिर double type का, तीनोही type के variables हमने बनाये हैं, और फिर उनको print कराया है, यहाँ पर ABS function का use किया, यह pre-built है, sign का use किया है, फिर cost का use किया, exponent यूज़ किया है, log यूज़ किया है, और फिर power भी यूज़ किया है, चलिए एक बार इसको चलाते हैं, देखते क्या होता है, यहाँ पर देख सकते हैं, इसक देख लूज़ किया है, यह जुज़ किया है, यह यूज़ किया है, यह बनाये हैं, इसक्दर देख गार सुड़ किया है?